नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 25 इयर्स और 4 मंथ है। इस पाम को देखें तो इनको शुभ sign भरपूर मिली हुई है, भरपूर और काफ़ी बड़ी बड़ी है, पर इनको जो धन रेखा की स्ट्रेंथ है वो नहीं मिली है। पर फिर भी मैं कहूँगा आम इंसान से तो ज़्यादा ये कई गुना ज़्यादा पैसा कमाएंगे, पर जो एबिलिटी होगी इनके पास, जो बुद्धि चातुर्य होगा पैसा कमाने का, उसका पूरा यूज़ नहीं ले पाएंगे ये। इस तरह की इनकी धन रेखा है। अब एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं। जब किसी व्यक्ति के हाथ में सीधी रेखा या धनुषा का रेखा हो तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये स्क्वेरिश पाम है, भरपूर मेहनती होते हैं ऐसे लोग और मेहनत करके अपने जीवन को सक्सेसफुल बनाते हैं। फर्स्ट फैलेंज थोड़ा सा नुकीला काम है तो इधर उधर ध्यान भटकेगा। सेकेंड फैलेंज भी अच्छा है, जहाँ लॉजिक की ज़रूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ करेंगे, जहाँ चुप रहने की ज़रूरत है वहाँ चुप रहेंगे। और मध्यम मांसल है, एकदम हैवी भी नहीं है और एकदम कमज़ोर भी नहीं है। तो कभी-कभी एकदम स्ट्रॉन्ग ओपिनियन रखेंगे और कभी-कभी कॉम्प्रोमाइज़ नेचर भी रहेगा। उंगलियां बहुत छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहेगी और फास्ट निर्णय लेने वाले होते हैं। और सूर्य की उंगली बड़ी है तो हिम्मती स्वभाव शो करता है व्यक्ति का। जीवन का आनंद लेते, कैसा भी समय चलता हो, ये इनकी खासियत होती है। और फैले थोड़े से बड़े हैं तो कहीं ना कहीं एनालिटिकल भी पर्सनालिटी होंगे साथ साथ में। ये उंगली भी फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी वस्तुओं में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। अब इनका इंक लगा हुआ पाम पर चलते हैं। ये जब लाइनें होती है तो आंख मूंद के कह दो व्यक्ति का बुढ़ापा आर्थिक रूप से संपन्न जाएगा। और बुध पर्वत अच्छा है, व्यक्ति को सुंदरता भी मिलती है इस पर्वत के कारण, वाणी अच्छी होती है, मीठी जबान होती है, ये सारा फायदा व्यक्ति को मिलता है। अगर ये स्क्वायर sign कंप्लीट होती होगी तो मल्टी सिटी का काम यानी इंपोर्ट एक्सपोर्ट का भी काम इनके जीवन में होगा। और ऐसे छोटे-छोटे स्क्वायर भरपूर है तो मल्टी सिटी का काम तो इनके जीवन में रहने वाला है। पर ये जो स्क्वायर sign है ये कंप्लीट होनी चाहिए, कहीं से ओपन होगी तो इसका रिजल्ट नहीं मिलता। पर छोटे-छोटे स्क्वायर जरूर है इनके हाथ में, तो मल्टी सिटी का तो काम जरूर रहेगा। और ये जिस तरह की बड़ी साइनें लेकर आए हैं तो इनके लिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोई बहुत बड़ा सब्जेक्ट नहीं रहता। ये यहाँ पर भी शो हो रहा है, ये लाइन भी। अब इनकी लेफ्ट पाम की, पहले राइट पाम का ही देख लेते हैं।
कितनी सुंदर साइन मिली हुई है। लेफ्ट में तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। एक यहाँ पर है। और मैंने ये सारी साइनें देखकर इनको पूछा भी कि आपके जन्म के बाद आपके माता पिता के पास खूब संपन्नता आई, यानी बहुत ज़्यादा पैसे वाले बने, तो इन्होंने एक्सेप्ट भी किया, यस। एक ये साइन है, एक यहाँ पर है, दो, एक यहाँ पर भी है, तीन, और सब आठ आठ दस दस एम एम की है। अभी इनको अगर स्ट्रेंथ मिली होती धन रेखा की तो चार चांद लग जाते थे, चार चांद। इतनी समृद्धि आती, इतने बड़े लेवल के बिजनेसमैन बनते थे। यहाँ पर देखिए, एक साइन तो यहाँ पर कितनी बड़ी है, एक यहाँ पर है, और ये मैं दूसरे फोटोग्राफ में भी बहुत खुल कर दिखाऊंगा आप लोगों को। एक यहाँ पर भी है। ये लेफ्ट पाम में पर बड़ी बड़ी है, इसका 25% रिजल्ट ही लगभग मिलता है। यहाँ पर देखिए ये स्क्वायर साइन, ये इनको इंटरनेशनल लेवल का काम तो करवाएगी। दो, अब इसी साइनों को एक बिना दूसरे फोटोग्राफ में भी शो हो रही है। ये देखिए बहुत आसानी से यहाँ पर समझ में आ रही है। और यहाँ पर भी ये समझ में आ रही है। पर इनके पास जो पैसा कमाने की एबिलिटी होगी वो कहीं ना कहीं ये डिजर्व नहीं कर पाएंगे जो ये एबिलिटी रख रहे। ये भी एक सच्चाई है। यहाँ पर देखें तो ये स्क्वायर साइन है, ये व्यक्ति को पुश्तैनी जमीन जायदाद की और ला, लाभ बताती है जीवन में।
और ये जुपिटर की ओर जाने वाली लाइन है। ये जब व्यक्ति के हाथ में होती है तो चार लाभ मिलते हैं, पॉलिटिकल लाभ, सरकारी लाभ, ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है, प्लस जो भी कार्य करेंगे बड़े स्तर का करेंगे। तो कई लोगों को चारों लाभ मिलते, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक लाभ प्राप्त होता है। जुपिटर माउंट पर भी देखें तो ये एक लाइन, ये बेस्ट लाइन है। कितना भी खराब समय आए तो व्यक्ति अपने जीवन में टिका रहता है इस लाइन में, और ये कंटिन्यू प्रोग्रेस की लाइन है। और हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम की ओर इशारा जाता है। सेवाभावी बनेंगे, मल्टीपल इनकम होगी, धार्मिक बनेंगे और पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाएगा। ये जब पर्वत आपका उभार रहता है तो शारीरिक ऊर्जा भरपूर होती है, भरपूर। पर एक माइनस पॉइंट भी होता है, इनको अपशब्द बोलने की आदत भी होती है और जवानी में और टीनेज में तो बहुत ज़्यादा अपशब्दों का प्रयोग करते हैं। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी कम जरूर होगा पर एकदम निकलेगा नहीं। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा है। तो जब किसी से मिलेंगे एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। चंद्र पर्वत पर ये बढ़िया सा एक ट्रायंगल बना हुआ है। ये व्यक्ति को या तो कवि बनाता है या विदेश से धन प्राप्ति की ओर इशारा जाता है। यहाँ पर एक क्रॉस sign नजर आ रही है। ये जब क्रॉस होता है तो जीवन में डर लगता है व्यक्ति को, ऐसा लगता है मैं जो वहाँ अभी जहाँ पर हूँ वहाँ से नीचे गिर गया, तो इस तरह की फीलिंग आती है। और ये लाइन है यात्रा की लाइन है, विदेश यात्रा की, और इनको विदेश यात्रा भरपूर करने मिलेगी। पानी अच्छा लगेगा, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगेगी, अच्छे परचेसर बनेंगे, ये निर्णय शक्ति अच्छी होगी और नई नई चीज़ें करने का शौक होगा। बाकी ऐसा कोई दूसरा माइनस पॉइंट या प्लस पॉइंट चंद्र पर्वत पर नहीं शो हो रहा है। शुक्र पर्वत का जब इतना उभार होता है तो व्यक्ति में थोड़ी सी कामुक भावना जरूर रहती है। कपड़े अच्छे पहनते हैं, लग्जरियस लाइफ का शौक होता है, गर्मी पसंद नहीं आती, खुद का प्रेजेंटेशन ऑलवेज अच्छा रखते हैं। और कई लोगों को तो पसीना भी खूब आता है, पर यह सबके साथ लागू नहीं होता। अब इनकी हृदय रेखा देखिए, कंप्लीट यहाँ से चल रही है और कव ले रही है। तो ऐसे लोग भावनाओं में निर्णय लेने वाले होते और बहुत भरोसे लायक इंसान होते। किसी के सौ रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से देकर आएंगे। प्यार का प्रदर्शन करना इनको अच्छा लगता है।
तो ये सारे वस्तु इनके हाथ में है। और ये देखिए, ये जो लाइन है, ये मित्र सेवाभावी स्वभाव होता है। मित्रों को, सगे संबंधियों को पैसा देंगे और पैसा वापस नहीं आएगा। और ये लाइन माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में होती है। और एक दो फ्लट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। माइंड लाइन को भी देखे तो पूरी जुपिटर से स्टार्ट हो रही है और ये चलकर सीधी नीचे की ओर जा रही है। जब इस तरह की कंडीशन हो तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है। और जब नीचे की ओर जाती है तो इनकी जो समझने की, धर्म की तरफ झुकाव ज़्यादा, सपने ज़्यादा आते, घर में एक किसी एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करते, बाहर वालों के लिए उत्तम होते पर केवल एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करते। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी ज़्यादा धार्मिक बनते जाएंगे ये। तो ये इस तरह की माइंड लाइन है। बाकी काफ़ी बड़ी माइंड लाइन है, तो बुद्धि प्रतिभा भरपूर होगी। अब इनकी जीवन रेखा पर, जीवन रेखा पर इनकी शादी हुई नहीं है। अगर ये माइंड लाइन नहीं होगी, मैंने दूसरे फोटो में भी देखा, तो ये लाइन इनकी शादी कराएगी। इसको अगर ध्यान से देखना हो तो यहाँ पर और एक क्लोज़अप है इनका, उस पर चलते हैं। ये क्लोज़अप, ये 28 के आसपास ये लाइन टच होते हुए दिख रही है। तो ये लाइन इनकी शादी करा सकती है 28 के आसपास। और उसके पहले भी देखिए ये लाइन है कट कर रही है। अगर ये लाइन देखने में, क्योंकि बारीक लाइनों वाला हाथ है, देखने में अगर कोई गलती होती है तो शादी नहीं होगी। और उसके पहले भी छोटी-छोटी राहु रेखा इनको काट रही है। वर्तमान समय में भी हो सकता है एक लाइन कटते हुए दिख रही है ये वाली। तो कोई ना कोई रुकावट व्यक्ति के जीवन में आती है अगर ये रेखा काट के आगे जाती तो। और ये रेखा अगर टच करती होगी तो ये 26 के आसपास ही शादी हो जाएगी, तो फिर ये राहु रेखा बन जाती है, या ये माइंड लाइन इसे समझ लीजिए। दो में से कोई एक चीज़ है। वापस उसी जगह पर चलते हैं। उसके बाद देखें तो 34 में एक राहु रेखा काट रही है, उसके बाद 36 में काट रही है, 39 में काट रही है, 42 में काट रही है और एक ऑफशूट भी है।
फिर 43 में काट रही है, 45 में काट रही है, उसके बाद 48 में काट रही है, एक 50 में ऑफशूट भी है और नियर एंड डियरर की डेथ भी है। एक 52 में राहु रेखा काट रही है, एक 56 में काट रही है, एक 57 में ऑफशूट भी है। सॉरी, ये वापस से मैं रिपीट करता हूँ क्योंकि कंटिन्यू लाइन मिटाई नहीं तो गड़बड़ हो रही। 34 में एक राहु रेखा है, उसके बाद 36 में है, उसके बाद 39 में है, उसके बाद 42 में है और यहाँ पर एक ऑफशूट भी है। 42 के बाद देखें 43 में भी एक लाइन है और 45 में भी है। उसके बाद सॉरी 45 में और उसके बाद 50 में नियर एंड डियरर की डेथ है और छोटी सी राहु रेखा है। उसके बाद 52 में एक राहु रेखा है, उसके बाद 56 में राहु रेखा और 57 में ऑफशूट है, एक 60 में ऑफशूट है और नियर एंड डियरर की डेथ है, एक 69 में ऑफशूट है और नियर एंड डियरर की डेथ है और एक 73 में राहु रेखा है। इतनी इनके जीवन में राहु रेखा है। अब इनके हाथ में जो मेन प्रॉब्लम है वो इनकी धन रेखा है। मैं उस पर भी आता हूँ। पहले जो जो कट दिखते उस पर एक 29 के आसपास कट है, एक 24, 25 के आसपास कट है, एक 27 के आसपास भी कट शो हो रहा है छोटा सा, एक 38 के आसपास है, एक 41 के आसपास है, एक 44 के आसपास है, बाकी है एक 48 के आसपास है और बाकी की ये इन्वेस्टमेंट की लाइन है। अब इनके जो धन रेखा को समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ तक धन रेखा दमदार नहीं है, ये एज होगी लगभग 26 के आसपास तक। उसके बाद ये कट ये 25 तक समझो, उसके बाद ये कट लग रहे हैं और यहाँ पर भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिस्टर्बेंस है 28 से लेकर 30 तक। उसके बाद 36 तक तो भी अच्छा जीवन चलेगा इनका। 36 के बाद यहाँ से जो इनकी ग्रोथ कम होगी अप टू इस जगह पर, यानी ये एज 46 तक 10 साल का पीरियड इनका अच्छा नहीं जाएगा, कम ग्रोथ वाला जाएगा। पर फिर भी मैं कहूँगा आम इंसान से तो कई गुना ज़्यादा कमाएंगे कम ग्रोथ होने के बावजूद। हाँ, इनकी एबिलिटी जितनी होगी उतना नहीं कमाएंगे। मैं इनका उपाय दे दूंगा। और उसके बाद भी इनकी धन रेखा में स्ट्रेंथ नहीं है, चाहिए वैसा, नो डाउट एक्सपेंसिव नहीं है पर स्ट्रेंथ नहीं है, तो जो एबिलिटी होगी उतना रिजल्ट नहीं मिलेगा। हाँ, साइड में ये जो लाइनें चल रही है ये कहीं ना कहीं ग्रोथ इनको देगी, पर ये जो मेन धन रेखा है और ये भी ग्रोथ इनको मिलेगा लगभग 42 के बाद, 42 43 के बाद। पर जो मेन धन रेखा है वो इतनी स्ट्रेंथ मैंने जो बताई ये पीरियड तक इनको 46, 36 से लेकर 46 तक इनको कम ग्रोथ मिलेगी। कहीं ना कहीं हमारी धन रेखा में थ्रेड होना चाहिए, पर फिर भी मैं मेरे शब्दों को यूज़ कर रहा हूं। ये कितनी भी अपनी एबिलिटी का ग्रोथ नहीं ले पाएंगे, पर फिर भी आम इंसान से तो कई गुना ज़्यादा पैसा कमाएंगे, कई गुना ज़्यादा, क्योंकि बहुत सारी अच्छी sign है इनके हाथ में। पर इनको हमेशा अफसोस रहेगा खुद की जो एबिलिटी है उसका यूज़ करने नहीं मिला। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।